अस्सलाम वालेकुम स्टूडेंट्स, आज हमने चैप्टर नंबर सेवन का lecture नंबर फाइव स्टार्ट करना है। आज हमने जो टॉपिक्स डिस्कस करने हैं उसमें सबसे पहले हम देखेंगे कि पार्टीशनिंग क्या होती है और पार्टीशनिंग की टाइप्स कौन-कौन सी हैं। इसके अलावा हम Multitasking और मल्टी प्रोसेसिंग के बारे में देखेंगे और सिंगल यूज़र और मल्टी यूज़र ऑपरेटिंग सिस्टम के बारे में भी डिस्कस करेंगे। तो स्टार्ट करते हैं सबसे पहले कि पार्टीशनिंग होती क्या है। Disk partition is a disk management technique. देखें, partition का जो लफ्ज़ी मतलब है उसका मतलब है कि किसी चीज़ के हिस्से कर देना। तो ये जो disk partition है इसका मतलब ये है कि हम अपनी हार्ड डिस्क के डिफरेंट हिस्से कर सकते हैं, यानी कि उसको लॉजिकल डिवीजन्स में डिवाइड कर सकते हैं। It is the logical division of the hard disk. ये असल में हमारी जो हार्ड डिस्क है उसकी लॉजिकल डिवीजन होती है। A hard disk can contain one or more partitions, और आप अपनी हार्ड डिस्क की एक या एक से ज़्यादा पार्टीशंस कर सकते हैं। Partitioning is useful if the user wants to use multiple operating systems. Partitioning उस वक्त आप कर सकते हैं या उस वक्त यूज़फुल हो सकती है अगर आप अपने कंप्यूटर में एक से ज़्यादा ऑपरेटिंग सिस्टम इंस्टॉल करना चाहते हैं। मतलब आप विंडोज़ सेवन भी इंस्टॉल करना चाहते हैं, विंडोज़ टेन भी इंस्टॉल करना चाहते हैं, तो विंडोज़ सेवन जो है वो अलग partition में और विंडोज़ टेन जो है वो अलग partition में इंस्टॉल होगी। अब देखते हैं कि partition की डिफरेंट टाइप्स कौन-कौन सी हैं। एक है primary partition और एक है एक्सटेंडेड partition. देखें, जब आप अपने कंप्यूटर की हार्ड डिस्क की पार्टीशनिंग करते हैं तो उसमें जो एक हिस्सा होता है वो primary partition होता है और एक एक्सटेंडेड partition होता है। अब primary partition क्या चीज़ है? Primary partition is a type of partition that can be used as system partition. असल में ये जो primary partition होती है ये इसे सिस्टम partition कहते हैं क्योंकि इसमें आपका ऑपरेटिंग सिस्टम पड़ा होता है। The system partition contains the hardware specifies files required to load Windows, यानी कि इसमें आपकी विंडोज़ पड़ी होती है। आप कह सकते हैं कि primary partition आपकी हार्ड डिस्क का वो हिस्सा है जिसमें आपकी विंडोज़ इंस्टॉल की जाती है, और जब भी आप अपने कंप्यूटर को ऑन करते हैं तो उसी partition के ज़रिए या उसी partition के अंदर मौजूद जो फाइल्स होती हैं उन्हीं के ज़रिए आपकी विंडोज़ जो है वो मेमोरी में लोड की जाती है। अब primary partition के हवाले से कुछ और चीज़ें देखते हैं। A primary partition can be created to occupy the entire hard disk or a portion of it. वो कह रहा है कि आप primary partition पूरी हार्ड डिस्क को भी primary partition बना सकते हैं या पूरी हार्ड डिस्क में से किसी एक स्पेसिफिक एरिया को भी primary partition के तौर पे यूज़ किया जा सकता है। Any hard disk can have a maximum of four partitions. आप किसी भी हार्ड डिस्क की चार पार्टीशंस मैक्सिमम कर सकते हैं, जिसमें से आपकी मर्ज़ी है आप उन चार में से किसी एक को प्राइमरी बना दें या किसी दो को primary partition में बना दें, और फिर उस primary partition में आप ऑपरेटिंग सिस्टम इंस्टॉल करते हैं।
उसके बाद देखते हैं लाइन नंबर थ्री में each primary partition must be formatted after partitioning, यानी कि आप उसको आपने primary partition को फॉर्मेट भी करना होता है। इसका मतलब क्या है कि उसकी फॉर्मेटिंग करनी होती है। The primary partition should be formatted as a single logical drives only. इसका मतलब ये है कि आप primary partition यानी कि जो हिस्सा आपने primary partition के लिए मुख्तस कर दिया है उसको आप मज़ीद डिवाइड नहीं कर सकते, बल्कि एक ही लॉजिकल ड्राइव के तौर पे उसको इस्तेमाल किया जाता है। लास्ट लाइन में लिखा हुआ है it can not be sub divided into multiple logical drives. इसको मल्टीपल लॉजिकल ड्राइव्स में डिवाइड नहीं किया जा सकता। जैसे कि आप डायग्राम में देख सकते हैं कि ये जो सर्कल उसने बड़ा सर्कल जो है रिप्रेजेंट किया है वो एक आपकी हार्ड डिस्क है। अब उस हार्ड डिस्क में से एक छोटा सा हिस्सा उसने primary partition के तौर पे मुख्तस किया है और बाकी जो बड़ा हिस्सा है वो एक्सटेंडेड partition है। और primary partition वाला हिस्सा है उसको मज़ीद डिवाइड नहीं किया गया, जबकि जो एक्सटेंडेड partition है आप देख सकते हैं कि उसको तीन या चार लॉजिकल ड्राइव्स में डिवाइड किया गया है। जैसे कि लॉजिकल ड्राइव ई है, लॉजिकल ड्राइव एफ है और लॉजिकल ड्राइव जी है। इस तरह से आप उसको डिवाइड कर सकते हैं। तो जब हम एक्सटेंडेड partition के बारे में डिस्कस करेंगे तो आपको मज़ीद आइडिया हो जाएगा कि इसका क्या मतलब है। अब देखते हैं कि एक्सटेंडेड partition क्या है। Extended partition is a type of partition that can be further divided into sub partitions. देखें, primary partition जिसमें आप अपनी, अपना ऑपरेटिंग सिस्टम इंस्टॉल करते हैं, उसके अलावा जो बाकी partition बच जाती है वो एक्सटेंडेड partition होती है, और उस एक्सटेंडेड partition वाले पोर्शन को आप मज़ीद डिवाइड भी कर सकते हैं। और आपको पता है इस बात का, जो लोग कंप्यूटर यूज़ करते हैं कि आपके म-, म-, जो कंप्यूटर होता है उसमें डी ड्राइव होती है, ई ड्राइव होती है, एफ ड्राइव होती है, मतलब डिफरेंट ड्राइव्स होती हैं जिसमें आप अपना डाटा सेव करते हैं। तो वो डिफरेंट ड्राइव्स हैं, असल में वो एक्सटेंडेड partition होती है जिसको आपने दो या तीन हिस्सों में डिवाइड किया होता है। जो आपका, आपकी सी ड्राइव होती है वो primary partition होती है क्योंकि उसमें आपका ऑपरेटिंग सिस्टम बड़ा होता है। उसके अलावा बाकी जितनी ड्राइव्स होती हैं वो एक्सटेंडेड partition को मज़ीद हिस्सों में डिवाइड किया जाता है। तो सेकेंड लाइन डिस्कस करते हैं, the sub partitions are known as logical partitions. तो ये सारी लॉजिकल पार्टीशंस होती हैं। It is done to use multiple operating systems. A hard disk can have only one extended partition. और हार्ड, हार्ड डिस्क में एक ही एक्सटेंडेड partition होती है जिसको आप मज़ीद डिवाइड कर सकते हैं। सेकेंड पैराग्राफ देखें, the extended partitions can also be formatted to create drives. Any number of drives can be created on an extended partition unlikely primary partition. वो कहता है कि primary partition को तो आप डिवाइड नहीं कर सकते मज़ीद, लेकिन एक्सटेंडेड partition का जो हिस्सा होता है उसको आप अपनी मर्ज़ी से तीन, चार, पाँच जितनी भी लॉजिकल ड्राइव्स में डिवाइड करना चाहते हैं आप कर सकते हैं, जैसा कि आप डायग्राम में देख सकते हैं। Each drive can be designated by an alphabet. और हर ड्राइव का कोई ना कोई नाम होता है, ई होता है, एफ होता है, जी होता है। जो लोग कंप्यूटर इस्तेमाल करते हैं उनको इस बात का पता होगा।
तो आज हमने जो मेन टॉपिक हमारा है वो यही है कि पार्टीशनिंग क्या है, कि आप अपनी हार्ड डिस्क को डिफरेंट हिस्सों में डिवाइड करते हैं उसे पार्टीशनिंग कहते हैं। अब जो दो मेन हिस्से हैं उसमें बताए, एक primary partition है जिसमें आपका ऑपरेटिंग सिस्टम इंस्टॉल होता है और उसको आप मज़ीद डिवाइड नहीं कर सकते, और दूसरा हिस्सा जो है वो एक्सटेंडेड partition है, इसमें इसको आप मज़ीद डिवाइड भी कर सकते हैं, यानी कि डिफरेंट लॉजिकल ड्राइव्स में डिवाइड कर सकते हैं, जिसे हम कह सकते हैं कि डी ड्राइव है, ई ड्राइव है, एफ ड्राइव है या जी ड्राइव है। इस तरह से आप इसको डिवाइड कर सकते हैं। उसके बाद नेक्स्ट देखते हैं जिसमें हम देखेंगे Multitasking और मल्टी प्रोसेसिंग में क्या डिफरेंस है। इसके अलावा हम देखेंगे कि सिंगल यूज़र और मल्टी यूज़र ऑपरेटिंग सिस्टम में क्या डिफरेंस है। तो सबसे पहले देखते हैं कि Multitasking और मल्टी प्रोसेसिंग, ये जो दो टर्म्स हमने इस्तेमाल किए हैं, पहले भी हमने इस बारे में डिस्कस किया है कि इसमें क्या डिफरेंट है। अब उसके नाम से पता लग रहा है कि Multitasking का मतलब है कि एक टाइम में ज़्यादा काम करना। देखिए Multitasking की डेफिनेशन क्या लिखी हुई है, an operating system that can execute more than one program at a time. ऐसा ऑपरेटिंग सिस्टम जो एक टाइम में एक से ज़्यादा काम कर सकता है उसे कहते हैं multitasking operating system. It can support single user at one time to perform different task, यानी कि एक सिंगल यूज़र एक से ज़्यादा काम कर सकता है एक टाइम में। जैसे कि आप एक टाइम में आ, कोई फेसबुक भी यूज़ कर रहे होते हैं, या आप कोई चीज़ कॉपी पेस्ट भी कर रहे होते हैं, या कोई सॉन्ग भी सुन रहे होते हैं, तो इस तरह से आपने एक ही टाइम के अंदर Multitasking कर रहे होते हैं। तो ये ऐसे ऑपरेटिंग सिस्टम जो Multitasking कर सकते हैं उन्हें Multitasking ऑपरेटिंग सिस्टम कहते हैं। अब मल्टी प्रोसेसिंग का क्या मतलब है? यहाँ पर Multitasking नहीं बल्कि एक टास्क जो है वो डिफरेंट प्रोसेसर्स परफॉर्म कर रहे होते हैं। देखिए मल्टी प्रोसेसिंग का मतलब है कि प्रोसेसर्स की तादाद यहाँ पर ज़्यादा बताई जा रही है। Multitasking का मतलब है कि एक प्रोसेसर डिफरेंट काम कर रहा है, जबकि मल्टी प्रोसेसिंग का मतलब है कि डिफरेंट प्रोसेसर्स एक काम कर रहे हैं। तो an operating system that supports two or more processors running programs at the same time. देखिए मल्टी प्रोसेसिंग्स की बात हो रही है कि एक से ज़्यादा प्रोसेसर्स जो है वो मिलकर काम कर रहे हैं, इसे मल्टी प्रोसेसिंग कहते हैं। It supports multiple users at one time to perform different tasks, कि मल्टीपल यूज़र्स डिफरेंट काम कर सकते हैं। अब इसमें लास्ट में उसने एग्जांपल दी है, जैसे कि लाइनक्स है, यूनिक्स है और या विंडोज़ 2000 है। ये सारे ऑपरेटिंग सिस्टम जो हैं ये मल्टी प्रोसेसिंग भी हैं, यानी कि इनमें एक से ज़्यादा प्रोसेसर्स एक टाइम में एक काम को या डिफरेंट कामों को परफॉर्म कर सकते हैं। उसके बाद दूसरी टर्म हम देखनी है कि सिंगल यूज़र और मल्टी यूज़र ऑपरेटिंग सिस्टम क्या होता है। डेफिनेशन देख लेते हैं। An operating system in which only one user can work at a time. ऐसा ऑपरेटिंग सिस्टम जिसमें एक टाइम में सिर्फ एक यूज़र काम कर सकता है उसे सिंगल यूज़र ऑपरेटिंग सिस्टम कहते हैं। और ऐसा ऑपरेटिंग सिस्टम जिसमें एक टाइम में एक से ज़्यादा यूज़र जो हैं वो काम कर सकते हैं उसे मल्टी यूज़र ऑपरेटिंग सिस्टम कहते हैं। बिल्कुल सिंपल सी बात है। अब मल्टी यूज़र ऑपरेटिंग सिस्टम का मतलब क्या है कि एक टाइम में एक से ज़्यादा लोग किसी भी चीज़ को इस्तेमाल कर रहे हैं। देखिए नेटवर्किंग में क्या होता है कि एक कंप्यूटर है जो सर्वर कंप्यूटर है, उसको एक ही टाइम में डिफरेंट क्लाइंट जो है वो एक्सेस कर रहे होते हैं या यूज़ कर रहे होते हैं। तो हम कह सकते हैं कि जो सर्वर कंप्यूटर है उसमें multi user operating system install हुआ हुआ है, क्योंकि उसे एक टाइम में एक से ज़्यादा क्लाइंट जो है वो यूज़ कर रहे होते हैं।
आज का टॉपिक हमारा इतना ही है। चैप्टर नंबर सेवन हमारा कंप्लीट हो गया है, तो इंशाल्लाह नेक्स्ट लेक्चर में हम नेक्स्ट चैप्टर स्टार्ट करेंगे। जज़ाकल्लाह।